Machine learning के अंदर हम डेटा से सीख के आगे कुछ प्रिडिक्ट कर रहे होते हैं, राइट? जो हम प्रिडिक्ट कर रहे होते हैं, अगर तो वो प्रिडिक्शन वाली वैल्यू एक numeric वैल्यू है, then the problem is called regression problem, यानी कि regression एल्गोरिथम सारे लगने हैं उसमें, ठीक है। जो हम प्रिडिक्ट कर रहे हैं अगर वो numeric है, numeric से मुराद नंबर में, इंटीजर हो या फ्लोट हो। दूसरी चीज, अगर जो हम चीज प्रिडिक्ट कर रहे हैं वो हमारा कैटेगोरिकल वेरिएबल है तो वो classification होगी सिंपल, ठीक है। ये एक मेन फर्क है। मैं एक मिसाल दी थी कल भी, आज फिर देता हूं कि अगर हमारे पास पूरी क्लास का डेटा हो, जेंडर का, एज का, नेम का, so on and so forth, मैं एक नाम लिखूं और वो मुझे बता दे कि ये फीमेल का नाम है या मेल का नाम है। फॉर एग्जाम्पल मैं लिखता हूं जिब्रान और इसको प्रिडिक्ट करता हूं कि ये मेल है या फीमेल है, तो ये एक classification की प्रॉब्लम है कि Jibran is a male person in the class. अगर मैं पूछूं जिब्रान की हाइट कितनी है, प्रिडिक्ट करवाना चाहूं, तो वो होगी regression की प्रॉब्लम। समझ आ गई बात की? वो जो नंबर आ जाएगा। अच्छा, इसी तरीके से ये दोनों डिफरेंट machine learning के सब्जेक्ट्स हैं, classification और regression. जो regression के सारे के सारे metrics हैं वो regression के ही रहने हैं, वो classification में मिक्स नहीं होने। जो classification के metrics हैं वो सारे के सारे classification में ही रहने हैं, वो regression में मिक्स नहीं करने आपने, ठीक है। अब मुझे बताएं कि जो मैंने आपको मेथड्स बता, metrics बताए थे पिछले लेक्चर के अंदर, उसमें जितने मैंने बताए हैं, आपको कोई ऐसा याद है मैट्रिक जो classification में भी आपने पढ़ा हो when you were making an assignment? मिसाल के तौर पे क्या मीन एब्सोल्यूट एरर हम classification में यूज कर सकते हैं? नहीं कर सकते। इसी तरीके से जो एफ वन स्कोर है, एक्यूरेसी स्कोर है, प्रिसीजन स्कोर है, वो regression में यूज नहीं होने। तो कभी जिंदगी में खुद को कंफ्यूज नहीं करना आपने। क्यों? अगर आपने कहीं पे कंफ्यूज कर दिया ना और आप बड़े कॉन्फिडेंस के साथ कह गए कि नहीं ये, ये regression की प्रॉब्लम का ही मैट्रिक है, बस फिर हो सकता है वो वहां कंपनी में आपका आखिरी दिन हो, क्योंकि ये बहुत बेसिक एबीसी है machine learning की। मैं इतना एम्फेसाइज इस वजह से कर रहा हूँ क्योंकि लोग पढ़ते पढ़ते बीच में दोबारा से ये मैट्रिक लगाने स्टार्ट कर देते हैं। जैसे अभी मेरे कमेंट सेक्शन में एक बंदे ने लिखा कि जी एफ वन स्कोर जो है वो regression का मैट्रिक है। So that's why I am emphasizing more and more on these things. Clear होगी ये दोनों चीजें, ठीक है। Regression के मैं इस वजह से पहले बता रहा हूँ क्योंकि सिंपल linear regression के थ्रू हम सीख रहे हैं। Classification के जब क्लासीफाई करेंगे किसी चीज को तब सीखेंगे, ठीक है।